एक मर्द और औरत की शादी हुई और उनकी ज़िंदगी माशाअल्लाह खुशियों से भरी थी। शोहर एक दिन बीवी से, तुमने आज नमाज नहीं पढ़ी? बीवी, मैं थक गई थी इसीलिए नहीं पढ़ी, सुबह पढ़ लूँगी। शोहर को ये बात बुरी लगी, मगर उसने बीवी से कुछ ना कहा। खुद नमाज पढ़ी, तिलावत की और सो गया। शोहर दूसरे दिन बीवी के उठने से पहले ही नमाज पढ़कर दफ्तर की तरफ निकल गया। बीवी उठी, शोहर को ना पाकर बहुत परेशान हुई कि उससे पहले ऐसा कभी नहीं हुआ। परेशानी के आलम में शोहर को फ़ोन किया, लेकिन कॉल अटेंड नहीं हुई। बीवी की परेशानी बढ़ती ही जा रही थी। कुछ घंटे बाद कॉल की तो शोहर ने अटेंड की। बीवी ने एक सांस में न जाने कितने सवाल कर दिए। कहाँ थे आप? कितनी कॉल्स की मैंने, जवाब नहीं दे सकते थे। पता है ये वक्त मुझसे कैसे गुजरा? आपको ज़रा ख्याल नहीं, कम से कम बता तो सकते थे। शोहर की आवाज़ उसके कानों में पड़ी कि थका हुआ था, इसीलिए लेट गया तो नींद आ गई। बीवी, दो मिनट की कॉल करके बता देते तो कितनी थकावट बढ़ जाती। आपको मुझसे ज़रा प्यार नहीं। शोहर ने तहम्मुल से जवाब दिया, कल आपने भी तो इस पाक ज़ात की कॉल को नज़रअंदाज किया। क्या आपने हय्या अलल फलाह की आवाज़ सुनी थी? वो खुदा की कॉल थी जो आपने थकावट की वजह से नहीं सुनी। उस वक्त भी पाँच मिनट की बात थी, नमाज पढ़ने से आपकी थकावट कितनी बढ़ जाती। क्या आपको अपने इस परवरदिगार से इतना प्यार भी नहीं जिसने आपको सब कुछ दिया? क्या परवरदिगार को ये बात पसंद आई होगी? बीवी पर सकता तारी हो गया और रोते हुए बोली, मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई, मैं समझ गई हूँ, मैं सच्चे दिल से इस्तग़फ़ार करती हूँ, मेरे परवरदिगार मुझे माफ़ फरमा। सच्चा शरीक हयात वही है जो आपको दुनियावी तहफ़्फ़ुज़ और खुशियों के साथ आखिरत में भी सुरखरू करवाए और आपके साथ खड़ा हो और आपको भटकने से बचाए। खुदावंद ताला हम सबको नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।